जैना बोलेनात जैना भवानी और हर महादेव दोस्तों केसे आप लोग आज आपका भाई जो सेटप तयार किया था वोटो व्लोग के लिए वो सेटप तयार करके निकल चुके हैं हम राइट पर माइक का केमरे स्टेंड हैलमेट वाला तो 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 चुटा हूं सारा काम तो मैं कि अभी यह मेरा फर्स्ट प्लोक है तो इसमें पता चलेगा कि रिकोडिंग केस ही हो रही है कि मैंने अपना केमरा भी वह मंगाया था डीजे आई ओस्मो एक्सेंट फॉर आज इसका रिजेल देखेंगे मोटो ब्लोगी में केसा आता है क्योंकि पहले जो कुछ वीडियो में डाली ती वह स्टेंड का कोटिंग डाली ती स्टेंड लेकर के और अभी जो वीडियो को अटेज किया हुआ तो अब पता चलेगा कि व्यू किस टाइब से आ रहा है तो अब तो कुछ ऐसा पता नहीं है घर जाके देखूंगा भाई यह हमारा वी यार मोल सर्केल अब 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 गवराट तो वी थी पहले मेर को कि वही कैसे बनेगा कैसे नहीं बनेगा और बॉलेनाथ का नाम लेकर के मैं तो भाई बुलूट लेके निकल गया कि अब तयारी तो मैंने करी रखी थी पहले रोइन्फिल्ड क्लासिक थ्री फिप्टी भी एस सिक्स जो कि मैं भी चला रहा हूं और यह मर्सडीज वाले अंकल सामने आ गए करने जा रहा है अगर आपको मोटर बुलक बनाना ना वैसे मुबाइल से भी शूट कर सकते हो पर मैंने पहले बीच में से चोटे मोटे बनाया थे मुबाइल में शूट करके स्टेंडी लाया था रही सो तीन सो रुपे की मुबाइल भी लगा के देखा पर वह मजा नहीं आ रहा है इसलिए मैं एक साल तक रुका रहा एक साल के बाद मैंने सोचा कि भाई अच्छा केमरा लूँगा उसके बाद ही मोटर ब्लॉक चालू करूँगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार प्री से वायार सब्सक्राइब के लिए कोई पैसा नहीं लगता फ्री बटन दबा दो बेल आइकन भी दबा दो खोल के ताकि ना नेक्स्ट वीडियो पता चल जाएगी घर में भी इतनी है ना भाई अभी टेंप्रेजर होगा 40 डिग्री शुरत का आज का टेंप्रेजर बता रहा हूं टेंप्रेजर भाई अच्छे आदमी जुलस जाओं है और भाई सुरत में हर जगे केमरे ऐसे लगे हूं है कि पच्चास उपर ले जाओंगे ना घर पर मेमो आता पूरा कि अब यहां पर आकर आप देखोगे ना बहुत मज़ा आगा देखने क्योंकि यह एरिया कहलाता है यूनिट सिटी एरिया यहां पर कॉलेज है ना बड़ा यूनिट सिटी है यह देखो यह पोर्ड मारा हो ना बड़ी कोई भी आप अगर मोटर राइट कर रहे हो ना ट्राफिक में मज़ा निया आगा फुली रोड चीए चलाने लिए और अगर अभी बार इसका मोसम हो जाए ना भाई-भाई-भाई-भाई-वाई-वाई-वाई-वाई-वाई- क्या नाम है देदा तरह आमो डेदर अमो जाए और आमो यह देदा अरमो जेलो जाएदर आओ सब एक एक खाऊगे हैं ना ठीक है और चाव में बेटके खाऊगे ठीक है ओके चाव में बेटके खाऊगे हैं ना जाओ अब चड़क राम से पार करना वाइए अब यह अब यह अब अनुगर्द दौर सरकिल यहां पर भाई एनी टैम ट्राफिक रहता ही है याँ वह इंचाली बसे भी नहीं आगे इना पर कि अब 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 कुछ पार्ट्स लाने ते मूबाइल रिपेरिंग के तो मैंने सोचा भाई फुलोपी बन जाएगा आप लोग इसे बात भी हो जाएगी और अब अपनी थोड़ी ट्राइल भी हो जाएगी केमरे की वैसे ट्राइल को पहले ले रखी मैंने और अब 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 में अपनी गाड़ी के ना सब तयार रखता हूं क्योंकि यहां कभी भी कोई भी हाथ देकर रोक लेते हैं अब यह भी बहुत चल रहा है बॉटर मेंनल का कि अब यह भाई एक दिन ना ब्लोक दोस्तों में थोड़ी नाइट में बनाऊंगा हलकी नाइट मैं क्योंकि एरपोर्ट वाली रोड़ है ना वहां नाइट में इसा लगता दिवाली है बहुत मस्त लगती वह सजा के यह से रखी हुई ना उसको कि अधिशनी मंदिर जैस अनी देव जो मेरी वीडियो देखे लाइक करें उसका बला करना भगवान शब्सक्राइब करें उसका बेड़ा पार करना दो साल में ना सूरत में भी मेट्र आने वाली भाई फिर और मज़ा आएगा आए नया मोडल है इसकोर क्यों करें तो आए नया मोडल है नया सारी रोड़े खराब इसलिए क्योंकि मेट्रों का काम चल रहा हर जगे जब मेट्रों तैयार हो जाएगी इसके बाद ही मज़ा आगए जब अब आए अब आए अब आए तो आए अब तो निकाल देटा गाड़ी दोस्तों भी मेट कर्ची की तो बूरती यहां पर जबी फेस्टिवल होता है इनको सजाए जाता है यहां पर माला और बहुत पुब्लिक इफट्टी होती है कि अब कि अब कि अब वान यहां के ठंड़क वह थोड़ा यार कि अब कि कर्मी ना भाई मेरी मोबाइल भी चौप है तो मुझे आर एक दो दून में मार्केट आना पकता है मांग देने काई वह दिखरी सामने काली बिल्डिंग क्यों कि बूतिया बिल्डिंग के बहुत होन्टेट मानी यां यह वाली बिल्डिंग यह देखो सुरत की सबसे होंटेड डरावनी विल्डिंग है यह इसके आजू-बाजू बिल्डिंग बनी पर अंदर कोई जाता नहीं है वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबा दें लाइक करें बाई बाई